दोस्तों, धनतेरस का दिन सुख समृद्धि और वैभव की प्राप्ति के लिए सबसे शुभ दिन माना गया है। इसके अलावा धनतेरस पर खरीदारी का विशेष महत्व होता है। दोस्तों, साल भर आपको पैसे की कमी नहीं हो और आर्थिक तंगी से ना जूझना पड़े, इसके लिए आप धनतेरस के दिन स्वास्तिक का ये अचूक उपाय अवश्य करें। इसे करके आपके घर में माँ लक्ष्मी का स्थायी वास बना रहेगा। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, स्वास्तिक को मंगल का प्रतीक माना जाता है, इसलिए किसी भी शुभ कार्य को करने से पहले स्वास्तिक का चिन्ह बनाकर उसका पूजन किया जाता है। गणेश पुराण के अनुसार स्वास्तिक भगवान गणेश का स्वरूप है। इसमें सभी बाधा और अमंगल को दूर करने की शक्ति निहित है। इसके अलावा स्वास्तिक को देवी लक्ष्मी अर्थात श्री का प्रतीक भी माना जाता है। दोस्तों, स्वास्तिक के कई अचूक उपाय भी हैं जिन्हें करने से घर में सदैव बरकत और सकारात्मक ऊर्जा का वास होता है। साथ ही व्यक्ति को सभी सुखों की प्राप्ति भी होती है। उन्हीं में से एक उपाय ये भी है जो आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। दोस्तों, धनतेरस के दिन आप अपने घर के मुख्य द्वार के दोनों तरफ कुमकुम से स्वास्तिक बना लें। साथ ही बासमती चावल की ढेरी बनाकर उस पर एक सुपारी में कलावा लपेटकर उस चावल की ढेरी के ऊपर रख दें। बस आपको इतना ही करना है। इस उपाय को करने से आपको अचानक धन प्राप्ति के योग बनेंगे। साथ ही घर में धन आगमन के रास्ते भी खुलेंगे और आपके जीवन में खुशियों का वास होगा। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो कमेंट में जय माँ लक्ष्मी या जय माता दी जरूर लिखें। वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।